Welcome back friends, ये हमारी video number eight C language programming series के लिए। और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Ternary Operator के बारे में। देखिए, जब भी हमको मल्टीपल कंडीशंस को चेक करना होता है तो वहाँ पे हम if else if का स्टेटमेंट जो है उसको यूज़ करते हैं मल्टीपल कंडीशंस को चेक करने के लिए। लेकिन अगर आप चाहें, अगर आपके पास केवल टू या थ्री यहाँ पे कंडीशंस हैं तो उनको आप शॉर्ट हैंड तरीके से केवल एक ही लाइन में भी कर सकते हैं Ternary Operator की मदद से। तो इसका सिंटेक्स क्या है इसको हम यहाँ पे समझेंगे और साथ ही में हम यहाँ पे दो प्रोग्राम भी क्रिएट करेंगे जिससे कि आपको और भी अच्छे तरीके से इसका लॉजिक क्लियर होगा। एंड then उन प्रोग्राम को हम सिस्टम पे भी रन करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका जो यहाँ पे सिंटेक्स है, जो स्ट्रक्चर है, उसको हम यहाँ पे समझते हैं। तो इस वीडियो के लिए टॉपिक हमारा है Ternary Operator. Ternary Operator तो Ternary Operator भी हमारा यहाँ पे हेल्पफुल होता है। जिस तरीके से हम if else if का यूज़ करते हैं मल्टीपल कंडीशंस के लिए, तो इसको भी हम यूज़ करते हैं सिंपली कंडीशंस को चेक करने के लिए। कंडीशन को अगर हमने चेक करना है तो Ternary Operator हम यूज़ करेंगे, या सिंपली डिसीजन मेकिंग के लिए भी हम इसी का यूज़ करते हैं। तो ये शॉर्ट हैंड तरीका है इसको यूज़ करने का। तो इसका सिंटेक्स जो है वो काफ़ी सिंपल है। इसमें सबसे पहले आपके पास एक कंडीशन आती है, यानी कि हम एक कंडीशन यहाँ पे लेते हैं एंड कंडीशन ये को चेक करने के लिए हम यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। ये इसके स्ट्रक्चर का पार्ट है, यानी कि सबसे पहले एक कंडीशन आएगी और इस कंडीशन को हम चेक करेंगे, क्वेश्चन मार्क यहाँ पे यूज़ करते हैं। और अगर ये कंडीशन जो है, अगर ये ट्रू होती है, यानी कि अगर ये वैल्यू जो है ट्रू है, इसकी वैल्यू हमको वन मिलती है, तो इसके बाद जो है यहाँ पे जो हम एक्सप्रेशन लिखने वाले हैं वो सॉल्व होता है, यानी कि ये वाला एक्सप्रेशन सॉल्व होगा। नहीं तो कोलन के बाद जो हमारा दूसरा एक्सप्रेशन है, ये वाला एक्सप्रेशन हमारा एग्जीक्यूट होता है। तो सिंपल सा है, यानी कि यहाँ पे एक्सप्रेशन वन, यहाँ पे एक्सप्रेशन टू। तो ये ओवरऑल यहाँ पे एक सिंटैक्स हो गया आपका Ternary Operator का। तो इसकी मदद से हमें प्रोग्राम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। पहले एक सिंपल प्रोग्राम हम करते हैं, then थोड़ा सा इसको हम कॉम्प्लेक्स यहाँ पे करेंगे। तो पहले मैं दो नंबरों का यहाँ पे आपको, यानी कि दो नंबर हम यूज़र से लेने वाले हैं एंड then हम चेक करेंगे कि दो नंबर से बड़ा आपका कौन सा नंबर है। एंड इसके बाद हम थ्री नंबर्स के लिए भी सेम काम करेंगे, लेकिन यहाँ पे हम if else if का यूज़ ना करके केवल हम Ternary Operator का यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए, अगर दो नंबरों के लिए हमने इसको बनाना है तो इसके लिए सबसे पहले मैं प्रोग्राम के फॉर्म में इसको लिखता हूँ। तो इंक्लूड मैंने यहाँ पे कर लिया standard input output header file को, एंड then हमारा यहाँ पे आएगा इंट मेन, एंड then हम यहाँ पे यूज़र से चलिए हम दो वैल्यू पूछ लेते हैं। तो ए कॉमा बी, तो इसको हम यूज़र से पूछ लेते हैं डायरेक्टली। आप चाहें तो प्रिंटफ स्टेटमेंट की मदद से यहाँ पे लिख सकते हैं एंटर टू नंबर, अभी हम डायरेक्टली लिख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे कहा सिंपली Percent D percent D and address of A comma address of B. तो इन दोनों ही नंबर्स पे ग्रेटेस्ट कौन है वो हमने यहाँ पे देखना है। तो इनको हमने जब स्टोर करना होता है तो एक और वेरिएबल हमको चाहिए होगा जिसके अंदर हम रिजल्ट को रखेंगे। तो मान लीजिए ए कॉमा बी मैंने यहाँ पे लिख दिया कॉमा सी, तो सी में हम यहाँ पे स्टोर करेंगे इन दोनों में से जो भी आपका नंबर बड़ा होगा तो इसको हम, हम यूज़ करते हैं। तो सी इक्वल्स टू सबसे पहले अगर ए जो है वो ग्रेटर देन होता है बी से एंड then question mark, यानी कि अगर बी जो है सॉरी ए जो है अगर उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है बी से तो सिंपली हम चाहते हैं कि ए ही रिटर्न हो क्योंकि ए आपका ग्रेटर देन होगा। तो सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे ए, यानी कि एक्सप्रेशन वन, इसकी जो वैल्यू है वो यहाँ पे असाइन होगी, नहीं तो सिंपली कोलन के बाद हम यहाँ पे बी को दे देते हैं। यानी कि अगर ए बड़ा है तो सिंपली ए यहाँ पे आएगा अगर वैल्यू ट्रू होती है, और अगर वैल्यू फॉल्स होती है तो सिंपली हमको बी यहाँ पे असाइन होता हुआ दिखेगा। Then simply आप इसको प्रिंट कर दीजिए। आपने प्रिंट कर दिया सी को, तो इसको अभी हम एक्चुअली एक प्रॉपर इसका प्रोग्राम हम बनाएंगे सिस्टम पे। तो अभी तो आपको सिंपल सा इसका सिंटैक्स I hope समझ में आया होगा, और ये काफ़ी इजी सी इसका सिंटैक्स है। यानी कि अगर दो नंबरों को उसमें अगर हमने ग्रेटर निकालना होता है, कभी चॉइस हमने देनी होती है, तो वहाँ पे हम डायरेक्टली if else if का यूज़ न कर, न करके हम ternary Operator का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए अगर हमको यही प्रॉब्लम दी गई और हमको ये काम करना है अब तीन नंबर्स के लिए, तो इसका लॉजिक जो है वो थोड़ा सा यहाँ पे कॉम्प्लेक्स होगा, लेकिन काफ़ी ईजी है, काफ़ी आसानी से आपको समझ में आएगा। तो इसको डायरेक्टली मैं इसका यहाँ पे जो लॉजिक है वो लिखता हूँ एंड then इसका हम एक प्रॉपर प्रोग्राम भी क्रिएट करने वाले हैं। तो मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे तीन नंबर है, A equals to five, B equals to eight मैंने ले लिया, सी इक्वल्स टू मैं यहाँ पे चलिए फोर ले लेता हूँ। तो तीन वैल्यू हैं, आप रैंडमली कोई भी वैल्यू ले सकते हैं और प्रोग्राम में तो इनको हम यूज़र से रीड करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे मान लीजिए m नाम के वेरिएबल में इसको स्टोर करने वाले हैं, यानी कि जो रिजल्ट आएगा उसको m नाम में हम स्टोर कर लेते हैं। तो m equals to, सबसे पहले हम यहाँ पे अगर आप चाहें तो इंडिविजुअली भी चेक कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको और कॉम्प्लेक्स बना सकते हैं और ज़्यादा ऑपरेटर्स का यूज़ करके। तो दो हमारे इसके लॉजिक हैं, दोनों से ही हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले मान लीजिए हमने यहाँ पे ternary Operator स्टार्ट किया और हमने यहाँ पे चेक किया कि ए जो है क्या वो ग्रेटर देन बी है, यानी कि ए अगर हमारा ग्रेटर देन बी होता है और इस कंडीशन को हम चेक करते हैं तो यहाँ पे अगर ए हमारा यहाँ पे बड़ा होता है बी से, यानी कि ए की वैल्यू ग्रेटर है, तो सिंपल सी बात है जो अगला एक्सप्रेशन है वो सॉल्व होने वाला है, यानी कि सिंपली एक्सप्रेशन वन चलेगा। तो एक्सप्रेशन वन में दोबारे मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक और ternary Operator यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे इसको हम नेस्टिंग बोलते हैं। जब भी आपका किसी कंडीशनल स्टेटमेंट के अंदर सेम कंडीशनल स्टेटमेंट यूज होता है तो उसको हम नेस्टिंग करना बोलते हैं, जैसे नेस्टेड if के अंदर आपका होता है। तो यहाँ पे हम नेस्टिंग करने वाले हैं ternary Operator की। तो हमने कहा अगर ए जो है वो बी से बड़ा होता है तो सिंपली इस इस एक्सप्रेशन में आपकी वैल्यू आएगी, यानी कि कंट्रोल जो आएगा वो यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली अब हम क्या चेक कर लेते हैं कि ए जो है बी से तो बड़ा है, तो ए अगर जो है अगर वो सी से भी बड़ा होता है, तो एक और हमने Ternary Operator यूज़ किया, तो ए अगर बी से बड़ा है और ए अगर सी से भी बड़ा है तो सिंपली ए ही सबसे बड़ा यहाँ पे वैल्यू होगी, तो ये हमको रिटर्न करे ए, और नहीं तो सिंपली हम यहाँ पे रिटर्न कर देते हैं सी को। यानी कि अगर ए बड़ा नहीं होगा तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे सी बड़ा होगा। तो सिंपल सा है, देखिए ए के लिए तो हमने पूरा यहाँ पे चेक कर लिया, ए अगर बी से भी बड़ा होता है सी से भी बड़ा होता है तो ए की वैल्यू असाइन होगी, लेकिन अगर यहाँ पे ये फॉल्स होता है तो हमारा जो कंट्रोल जाता था वो जाता था तीसरे स्टेटमेंट पे। तो देखिए नेस्टिंग में हमने पूरा एक यहाँ पे यूज़ किया और एक हमारा जो मेन यहाँ पे है वो भी चल रहा है, यानी कि पहले कंडीशन दे दी expression one and expression two. तो यहाँ पे अगर ए जो है वो बड़ा नहीं होता तो ऑब्वियस सी बात है बी यहाँ पे बड़ा होगा, तो तीसरे वाले में कंट्रोल जाएगा। और यहाँ पे हम लिख देते हैं कि जो बी है अगर वो ग्रेटर देन होता है सी से भी, देखिए अगर ये फॉल्स होगा इसका मतलब है कि ए बड़ा नहीं है बी बड़ा है, तो बी ए से तो बड़ा है ही। तो इस कंडीशन में हमने क्या चेक किया कि बी जो है वो सी से भी बड़ा हो, क्वेश्चन मार्क। तो अगर बी सी से भी बड़ा होता है तो हमको यहाँ से रिटर्न करना है बी, नहीं तो सिंपली हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे आपका, सॉरी यहाँ पे आपका बी आएगा और यहाँ से हम रिटर्न कर देंगे सी को। तो ये सिंपल सा आपका एक तरीका तो ये है, यानी कि अगर आप इसको प्रॉपरली रन करते हैं, अभी हम रन करके देखेंगे तो एक तरीका ये है। एक और तरीका हम देख लेते हैं, क्योंकि अभी हमने टोटल यहाँ पे वन ओवरऑल जो है टू एंड थ्री तीन Ternary Operator का यूज़ किया, तो अब हम ट्राई करते हैं इसको केवल दो Ternary Operator की मदद से सॉल्व करने की। तो यहाँ पे देखिए ब्रैकेट क्लोज एंड फाइनली यहाँ पे एक और ब्रैकेट आएगा क्योंकि हमारा मेन वाला क्लोज नहीं हुआ है। तो अब हम देखते हैं दूसरा मेथड यहाँ पे, तो इसमें हमको ऑपरेटर्स ज़्यादा लगाने पड़ेंगे। तो देखिए सिंपल सा है, अगर मैंने कहा ए जो है ग्रेटर देन होता है बी से एंड ए जो है ग्रेटर देन होता है सी से भी, तो एक ही कंडीशन में हमने यहाँ पे दे दिया। तो इस पूरे को मैं यहाँ पे दे देता हूँ इस तरीके से क्वेश्चन मार्क, यानी कि ए अगर बी से बड़ा होता है और ए अगर सी से भी बड़ा होता है तो ओवरऑल आपको रिजल्ट क्या मिलने वाला है, सिंपली ए। यानी कि ये कंडीशन अगर ट्रू हो गई तो पहला एक्सप्रेशन, तो पहले एक्सप्रेशन की जगह देखिए जब भी आप एक्सप्रेशन की बात करते हैं तो ज़रूरी नहीं है जो पूरा एक्सप्रेशन है वो काफ़ी बड़ा हो, हो सकता है आपका वहाँ पे सिंगल एक यूनिट हो या सिम-, सिंबल एक केवल एक वहाँ पे वेरिएबल हो। तो फिलहाल हमने ऑपरेटर यहाँ पे एक ज़्यादा एक्स्ट्रा यूज़ किया है, तो इसी वजह से हमको रिजल्ट में एक ही यहाँ पे देना है। तो अगर ए, अ, जो है बी से बड़ा है सी से भी बड़ा है तो ए हमको रिजल्ट में मिले, नहीं तो सिंपली हम यहाँ पे चेक करते हैं बी के लिए कि जो आपका बी है अगर ये ग्रेटर देन होता है सी से, तो सिंपली हम यहाँ पे, आप चाहें तो इसको ब्रैकेट को अगर आप नहीं भी लगाना चाहें तब भी ये चलने वाला है। तो b जो है अगर वो c से बड़ा होता है तो सिंपली b ही हमको रिजल्ट मिले, नहीं तो ऑब्वियस सी बात है आपका c जो है ये सबसे बड़ी वैल्यू यहाँ पे होगी। देन इसको हम क्लोज कर लेते हैं एंड आपके दोनों Ternary Operator यहाँ पे यूज़ हो गए। आप चाहें तो ओवरऑल इस पूरे को भी ब्रैकेट में डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने केवल दो ही Ternary Operator यहाँ पे यूज़ किए, लेकिन इस वाले लॉजिक में हमको तीन Ternary Operator यहाँ पे यूज़ करने पड़ते थे। तो I hope दोनों ही लॉजिक आपको समझ में आए होंगे। आप चाहें तो इसको अपने लॉजिक से भी सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको चलिए अब हम प्रैक्टिकली यहाँ पे सिस्टम पे भी करके देखते हैं। तो अब देखिए दोनों ही प्रोग्राम्स को हम यहाँ पे प्रैक्टिकली भी करते हैं। तो पहले हम टू नंबर्स के लिए चेक करेंगे एंड then हम थ्री नंबर्स के लिए चेक करेंगे दोनों ही लॉजिक से। तो स्टार्ट करते हैं। अपने प्रोग्राम के अंदर हमने इंक्लूड करनी है हमारी header file, standard input output header file, जिसकी मदद से हम प्रिंटफ एंड स्कैनएफ को यूज़ करते हैं। एंड then हमारा स्टार्टिंग पॉइंट यानी कि मेन फंक्शन, एंड then हम यहाँ पे वेरिएबल ले लेते हैं। तो फिलहाल हम पहले दो के लिए करेंगे देन तीन के लिए, लेकिन वेरिएबल हम सभी ले लेते हैं a comma b comma c तीनों नंबर्स के लिए, और एक और वेरिएबल जिसमें हम मैक्सिमम वैल्यू को स्टोर करेंगे। तो इसके बाद नेक्स्ट हमने यहाँ पे यूज़र से वैल्यूज़ को पूछना है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिंपली प्रिंटफ में एंटर, हमने एंटर करनी है टू वैल्यूज़ या टू नंबर्स को हमने एंटर करना है। तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं सिंपली आपका स्कैनएफ फंक्शन को। तो scanf percent D and percent D and then यहाँ पे आएगा एड्रेस ऑफ ए, यानी कि ए में वैल्यू स्टोर होगी एंड आपका बी में भी वैल्यू स्टोर होगी। तो यहाँ पे सिंपल सा हम Ternary Operator यूज़ करते हैं। दो वैल्यू केवल चेक करनी हो तो काफ़ी आसान है इसमें। तो हमने यहाँ पे कहा ए जो है अगर वो ग्रेटर देन होता है बी से क्वेश्चन मार्क, तो अब हमने पहला एक्सप्रेशन बनाना है। तो पहले एक्सप्रेशन में केवल एक ही वैल्यू है, यानी कि अगर ए ग्रेटर है तो हम यहाँ पे केवल ए को रिटर्न करेंगे, लेकिन अगर ए ग्रेटर नहीं होता तो सेकेंड एक्सप्रेशन, तो उसमें आपका बी रिटर्न हो जाएगा। तो इसको हम प्रिंट कर देते हैं प्रिंटफ की मदद से कि मैक्सिमम जो वैल्यू है वो है आपका सिंपली परसेंट डी में आ जाएगी आपका एम नाम के वेरिएबल से। तो सिंपल सा हमारा प्रोग्राम था रिटर्न जीरो, इसको हम एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो दो नंबर 23 एंड 56, तो देखिए मैक्सिमम वैल्यू है आपका 56। तो अभी तो हमारा b यहाँ पे ग्रेटर था, तो अब हम a को ग्रेटर देख के भी चेक कर लेते हैं। तो a में हमने दे दिया 67, b में दे दिया 34, तो अब हमको रिजल्ट में मिलने वाला है 67। तो देखिए दो नंबर्स के लिए तो हमारा Ternary Operator परफेक्टली काम कर रहा है। तो अब हम करते हैं आपका तीन वेरिएबल के लिए, तो परसेंट डी, और अब हम यहाँ पे रीड करेंगे आपका एड्रेस ऑफ सी यानी कि थर्ड वेरिएबल के लिए भी। तो एंटर टू की जगह आप यहाँ पे लिख देंगे थ्री नंबर्स, और अब हम यहाँ पे अपने लॉजिक को क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हम दो Ternary Operator यूज़ करेंगे एंड then दूसरे लॉजिक में केवल हम सॉरी पहले में हम तीन यूज़ कर लेते हैं, चलिए, एंड उसके बाद हम दो Ternary Operator यूज़ करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हमने चेक करना है आपका ए जो है अगर ये ग्रेटर देन होता है बी से, एंड यहाँ पे आ जाएगा क्वेश्चन मार्क, यानी कि अगर ए की वैल्यू बी से बड़ी है तो आपका पहला एक्सप्रेशन जो है ये एग्जीक्यूट होगा। तो पहले पहला जो हमारा एक्सप्रेशन है इसमें हम चेक कर लेते हैं कि ए जो है क्या ये ग्रेटर देन है सी से भी, यानी कि बी से तो ग्रेटर है ही, तभी आपका ट्रू होके पहला एक्सप्रेशन चलेगा। और पहले एक्सप्रेशन में हमने चेक कर लिया क्या ये सी से भी आपका ग्रेटर देन है। तो अगर ये सी से भी ग्रेटर देन है तो हमको रिजल्ट में ए ही चाहिए, नहीं तो सिंपली हम यहाँ पे रिजल्ट में दे देंगे सी, क्योंकि अगर ए ग्रेटर नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे सी ग्रेटर होगा। तो देखिए ए के लिए तो हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। तो अब यहाँ पे हम मेन वाला जो है इसको भी कंप्लीट करते हैं, जिसमें हमने दिया था कि ए जो है वो ग्रेटर देन है बी से। तो अगर ग्रेटर देन होता तो ये वाला आपका एक्सप्रेशन चलता, लेकिन अभी अब मान लीजिए ग्रेटर नहीं है तो सिंपल सी बात है आपका एक्सप्रेशन टू चलेगा और यहाँ पे आपका ग्री बी जो है वो ऑलरेडी ग्रेटर है, तो बी ग्रेटर होगा तभी जाके ये कंडीशन फॉल्स होती है और इस एक्सप्रेशन पे हम आते। तो बी को हम चेक कर लेते हैं सिंपली, ए के लिए तो हमने चेक कर लिया, हम इसको चेक कर लेते हैं सी के लिए भी। तो अगर सी से बी जो है वो बड़ा होता है तो हम यहाँ से रिटर्न करेंगे बी को, नहीं तो हम सिंपली यहाँ से रिटर्न कर देंगे सी को। तो देखिए कंप्लीट लॉजिक हमारा यहाँ पे बन गया। तो ओवरऑल जो स्टार्टिंग वाला ब्रैकेट है या जो मेन Ternary Operator है उसको हम क्लोज कर लेते हैं। तो इन ब्रैकेट्स का आपने ध्यान देना है, नहीं तो आपको सिंपली यहाँ पे सिंटैक्स एरर मिलती है अगर आप ब्रैकेट क्लोज नहीं करते। तो देखिए इसको रन करके देखते हैं। सबसे पहले हम ए को ही चेक करते हैं, यानी कि सबसे बड़ा नंबर हम ए को ले लेते हैं। तो ए में है 34 एंड then आपका 2 एंड सिंपली 6। तो देखिए वैल्यू इज 34। तो अब हम चेक करते हैं सिंपली बी के लिए। तो ए में हम डाल देते हैं 12, बी में सबसे बड़ी वैल्यू एंड इससे छोटी वैल्यू सी में। तो देखिए बी भी आपका यहाँ पे प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो अब हम यहाँ पे वैल्यू देखते हैं सी के लिए। तो एक value, then second value, then third value. तो सबसे बड़ी वैल्यू आपका सी है, तो यहाँ पे रिजल्ट में मिल गया 78। तो ये तो हमारा पहला लॉजिक था जहाँ पे हमने तीन Ternary Operator यूज़ किए, यानी कि पहला ओवरऑल तो किया ही, साथ ही में दोनों एक्सप्रेशन की जगह भी हमने Ternary Operator यूज़ किया। तो अब हम यहाँ पे दूसरा लॉजिक भी देख लेते हैं। आ, तो चलिए इसको मैं रहने देता हूँ, अगर आप कोई प्रोग्राम आप देखना चाहें, और इसको मैं कमेंट में डाल देता हूँ। ये हमारा पहला लॉजिक है, तो इसमें मैं लिख देता हूँ लॉजिक वन। आप चाहें तो अपने लॉजिक भी आप क्रिएट कर सकते हैं। अब हम दूसरे लॉजिक से इसको क्रिएट करते हैं जहाँ पे केवल दो ही Ternary Operator हमारे यूज़ होंगे। तो ब्रैकेट स्टार्ट एंड यहाँ पे सबसे पहले ए जो है अगर वो ग्रेटर देन होता है बी से एंड जो कि एंड ऑपरेटर हम यूज़ करने वाले हैं, ए जो है ग्रेटर देन होता है सी से भी। तो ये ओवरऑल पूरी कंडीशन बन गई क्वेश्चन मार्क। तो अगर ए दोनों से ही बड़ा है तो हमको यहाँ से रिटर्न करना है ए को, और अब हम चेक करने वाले हैं आपका बी के लिए। तो क्वेश्चन मार्क ए रिटर्न करे अगर ये वैल्यू ट्रू होती है, लेकिन अगर फॉल्स होती है तो एक्सप्रेशन टू, और यहाँ पे हम चेक करेंगे कि आपका जो बी है अगर वो ग्रेटर देन होता है सी से तो ऑब्वियस सी बात है हमारा ग्रेटर यहाँ पे होगा बी, नहीं तो हमारा ग्रेटर होगा सी। तो देखिए ओवरऑल पूरा लॉजिक यहाँ पे बन गया, आपके ब्रैकेट भी हमने प्रॉपरली यूज़ कर लिए। तो सिंपली सेमी कॉलन और इसको अब हम रन करते हैं। तो देखिए हमारा सिंपल था, इसका रिजल्ट हम यहाँ पे देखते हैं। तो इसको मैं एग्जीक्यूट करूँगा, कंपाइल एंड रन। तो इसमें कोई भी एरर नहीं आई। तो सबसे पहले ए के लिए हम चेक करते हैं, ए में 12 है, बी में 3 है एंड सी में आपका 5 है। तो ए हमारा मैक्सिमम आया। अब हम बी के लिए चेक करेंगे तो बी के लिए भी आपका 34 एंड 67 एंड आपका 23, तो 67 ग्रेटर है। ऐसे ही हम सी के लिए भी चेक कर लेते हैं। देखिए आपने चेक करना है जब भी आप प्रोग्राम क्रिएट करते हैं, अगर आप उसको चेक करेंगे सभी वैल्यूज़ के लिए, क्योंकि अभी हमने केवल कम वैल्यूज़ यहाँ पे ली हैं, तीन ही वैल्यूज़ को हम चेक कर रहे हैं, तो अब हमारा आएगा 89। तो आई होप आपको दोनों ही लॉजिक से यहाँ पे अपने प्रोग्राम को करना आया होगा, यानी कि हम ग्रेटेस्ट कौन है तीन नंबर्स के बीच में, तो दोनों में से आप किसी भी लॉजिक का यूज़ कर सकते हैं और आप प्रैक्टिस के लिए अपना जो थर्ड लॉजिक है उसको भी आप क्रिएट कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर एट। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नंबर नाइन।